लोकसभा चुनाव करीब आते ही नरेंद्र मोदी की सरकार यूट्यूब चैनलों को बंद करने जा रही है। 120 चैनलों के ऊपर मोदी सरकार ने कार्रवाई की है और वहीं नरेंद्र मोदी का दावा है कि देश में सिर्फ चार जातियां हैं, लेकिन आज सवाल यह है, नरेंद्र मोदी जी, आपने उन चार जातियों के लिए कौन सा काम किया है? नमस्कार, मेरा नाम है NAVEEN KUMAR NANDAN और आप देख रहे हैं National Dastak। Lok Sabha चुनाव करीब है, अप्रैल या मई के महीने में लोकसभा का चुनाव पूरे देश में होना है, लेकिन नरेंद्र मोदी की सरकार अभी से एक्टिव हो गई है। जो व्यक्ति, जो पत्रकार अगर यूट्यूब पर है, अगर वो सरकार से सवाल पूछ रहा है तो नरेंद्र मोदी की सरकार उन सभी चैनलों पर पाबंदी लगाने जा रही है। देखिए, आईबीसी 24 लिखता है, केंद्र सरकार की एक और डिजिटल स्ट्राइक, 120 यूट्यूब चैनल्स को ब्लॉक किया है। इसके पहले भी नरेंद्र मोदी की सरकार, anuragthakur का मंत्रालय कई चैनलों को बंद कर चुका है। क्या सरकार को डर लग रहा है? सरकार से सवाल पूछना अपराध, गुनाह होता जा रहा है? ये बड़ा सवाल है। और जो व्यक्ति, जो पत्रकार सरकार के कसीदे पढ़ता है, वही पत्रकार अगर फेक न्यूज फैलाता है, खासकर टीवी मीडिया वाले, उनके ऊपर कोई कार्रवाई नहीं होती। यूपीएससी जिहाद जो सीरीज चलाता है उसके ऊपर कोई कार्रवाई नहीं होती। जो फर्जी खबरें फैलाता है उसके ऊपर कोई कार्रवाई नरेंद्र मोदी की सरकार और anuragthakur का मंत्रालय कोई भी एक्शन उसके ऊपर नहीं लेता। लेकिन जो व्यक्ति, जो यूट्यूबर जनता की आवाज को सरकार तक पहुंचाने का काम करता है, सरकार उस पर पाबंदी लगाने जा रही है और कई चैनलों पर भी पाबंदी लगा दी है। देखिए, आईबीसी 24 आगे लिखता है, आजकल के यूट्यूबर अपने चैनल पर कमाई और ट्रैफिक बढ़ाने के लिए कई प्रकार के तरीके अपनाते हैं। तो जाहिर सी बात है, जो यूट्यूब वाले हैं क्लिक बेट थंबनेल लिखते हैं कि जैसे ही लोगों के पास जाए लोग उस पर क्लिक करें और लोग देखें। लेकिन सरकार को ये बातें जो है अब अच्छी नहीं लग रही हैं और इसीलिए सरकार बड़ी कार्रवाई करने जा रही है। कौन सा चैनल कब तक है, कब तक आप देख पा रहे हैं, इस बात का अंदाजा नहीं लगाया जा सकता क्योंकि सरकार के पाले में ही गेंद है। और वहीं भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय प्रवक्ता गौरव भाटिया ने एक ट्वीट किया है, नरेंद्र मोदी का बयान है। नरेंद्र मोदी कहते हैं, मेरे लिए देश की सबसे बड़ी जाति कौन सी है? गरीबों की जाति है। सबसे बड़ी जाति युवाओं की है, सबसे बड़ी जाति महिलाओं की है, सबसे बड़ी जाति किसानों की है। ये प्रधान सेवक नरेंद्र मोदी का बयान है। लेकिन अब सवाल नरेंद्र मोदी से है, मोदी जी गरीबों के लिए आपने क्या किया? आपने वही काम किया, गैस सिलेंडर को आपने 1200 रुपए में कर दिया, लोग गैस सिलेंडर खाना नहीं बना पा रहे हैं। युवाओं के लिए क्या काम किया? आपने कहा था हर साल दो करोड़ लोगों को, दो करोड़ युवाओं को नौकरी दिया जाएगा। दस साल पूरे होने को हैं, साढ़े नौ साल से ज़्यादा कंप्लीट हो चुके हैं। क्या आपने हर साल दो करोड़ के हिसाब से युवाओं को रोजगार दिया? नहीं दिया। दो जातियों के साथ आपने नाइंसाफी की है। चलिए अब हम बात करते हैं तीसरी जाति की, महिलाओं। महिलाओं के लिए नरेंद्र मोदी ने क्या किया? नरेंद्र मोदी कहते थे जो भी बहन या भाई गरीब है, हवाई चप्पल पहनता है, हम सफर करवाएंगे हवाई जहाज में बैठा करके, यानी हवाई चप्पल वाला हवाई जहाज में सफर करेगा। महिला सुरक्षा की बात हमारे देश में आए दिन होती रहती है। महिलाएं कितनी सुरक्षित हैं, बड़ा सवाल है। मणिपुर, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, तमाम जो देश के राज्य जहां पर बीजेपी की सरकार है, वहां की महिलाओं से बातचीत कीजिए, वे महिलाएं कहती हैं हम लोग बीजेपी की सरकार में सुरक्षित नहीं हैं। हालांकि कांग्रेस भी दूध की धुली हुई नहीं है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी किस तरीके से फर्जी बातें करती है, किस तरीके से वादा करती है और इसके बाद अपने वादों से मुकर जाती है। किसानों की बात कर लीजिए, नरेंद्र मोदी जी अगर आपके हिसाब से किसान देश की एक बड़ी जाति हैं तो किसानों के साथ आपने कितना बेहतर काम किया? आपने इतना ज्यादा बेहतर काम शायद कर दिया होगा, तभी तो किसान आए थे आंदोलन करने के लिए। और उत्तर प्रदेश विधानसभा का जब चुनाव करीब आया तो आप टीवी पर आए, आप रोने लगे, आप भावुक हो गए और कहने लगे कि लगता है मेरी तपस्या में कोई कमी रह गई। वही किसान आज आपके आंख में आंख डालकर सवाल कर रहा है। बताइए मोदी जी, एमएसपी पर आप क्यों चुप हैं? डीएपी, यूरिया, एनपीके जो तमाम खाद है उसके दाम लगातार बढ़ते जा रहे हैं। सही समय पर धान की गेहूं खरीदारी नहीं हो पाती, किसानों का बिजली का जो बिल है वो लगातार बढ़ते जा रहा है। इस पर भी आप खामोश हैं, आप नहीं बोलते। आपने कहा कि हमारे लिए चार जातियां हैं, और मैं याद दिला दूं नरेंद्र मोदी जी, आपको जानकारी के लिए शायद आप भूल गए हों, आपने कहा था मैं ओबीसी मां का बेटा हूं। आप ओबीसी खुद को क्लेम करते हैं, अब क्यों नहीं कहते कि आप ओबीसी हैं? बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार, बिहार के डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव ने जब बिहार में जातिगत जनगणना करवा दी, इसके बाद आप खुद को ओबीसी नहीं बोल रहे हैं, हिंदू बोलते हैं एक तरीके से देखा जाए, हालांकि अनऑफिशियल बयान है, आप हिंदू हैं, यही है ना। लेकिन जो चार जातियां हैं, आप कम से कम उनके साथ तो साहब न्याय कर लीजिए। इनके साथ न्याय क्यों नहीं कर रहे हैं? गरीब, युवा, महिलाएं, किसान। अगर कोई व्यक्ति, कोई पत्रकार इन चारों के बीच में चला जाए तो ये चारों लोग, चारों जातियां आपके बारे में बता देंगे। उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ है, इको गार्डन, वहां पर आंदोलन चल रहा है। क्या उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री, उत्तर प्रदेश के एजुकेशन मिनिस्टर मिलने के लिए गए? क्या आपका सचिव मिलने के लिए गया? आंदोलन क्यों कर रहे हैं? आप घर में होंगे, गर्मी लगती होगी, एसी चलता होगा, ठंड लगती होगी, हो सकता है कि हीटर हो या तमाम और व्यवस्था हो, लेकिन उनके लिए क्या है? इतनी ठंड में, आज एक दिसंबर है, इतनी ठंड में वे बेचारे आंदोलन कर रहे हैं, नौकरी की मांग कर रहे हैं, इंसाफ की गुहार लगा रहे हैं। लेकिन ऐसा लगता है नरेंद्र मोदी की सरकार ने, बीजेपी की सरकार ने, योगी आदित्यनाथ की सरकार ने ठान लिया है किसी भी कीमत पर इन सभी लोगों की समस्याओं को नहीं सुना जाएगा, क्योंकि अगर सरकार सुनती है तो इनके साथ भला होगा, लेकिन सरकार नहीं चाहती। इसलिए नरेंद्र मोदी जिसको जाति बता रहे हैं, उनके लिए कोई भी काम नहीं कर रहे हैं। और जब चाहे विधानसभा हो, चाहे लोकसभा हो, चाहे राज्यसभा हो, लोकसभा राज्यसभा में जो व्यक्ति, जो नेता नरेंद्र मोदी से सवाल पूछता है, उसकी सांसदी चली जाती है, उसको जेल में डाल दिया जाता है। एक उदाहरण है संजय सिंह। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, लेकिन आप लोग जरूर बताइएगा नरेंद्र मोदी चारों जातियों के लिए क्या कर रहे हैं और यूट्यूब चैनलों को जिस तरीके से अब बंद किया जा रहा है, इसे क्या समझा जाए? आप क्या समझते हैं? कमेंट बॉक्स में हमें बता सकते हैं आप। धन्यवाद।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।